का सिंहासन सौंप दिया। बोलिए योगी आदित्यनाथ के, बोलिए योगी आदित्यनाथ। भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, योगी आदित्यनाथ जी, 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 योगी आदित्य।
में एक संत मुख्यमंत्री हमें मिले और संत प्रधानमंत्री इस देश का सौभाग्य है। वास्तव में जब हमने देखा भी एक दिन स्वामी रामानुजाचार्य जी के मंदिर का उद्घाटन,
जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय।
कश्मीर से समाप्त हो चुकी है, जिसको लोग हमारे देश के लोग कहा करते थे ये तो सपना है हमारे लिए, कैसे 370 धारा समाप्त होगी। और 370 धारा समाप्त हुई, देश में कहीं कोई झगड़ा नहीं हुआ, कोई दंगा नहीं हुआ, कोई फसाद नहीं हुआ। हमारी सरकार ने जो कहा था वो करके दिखाया। कोरोना काल कितनी भीषण महामारी।
योगी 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 योगी, हाथ उठा के योगी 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 योगी, जय जय श्री राम।
वंदे
मातरम।
त्याग और तपस्या की पराकाष्ठा के प्रतीक गोरक्षा पीठाधीश्वर परम पूजनीय योगी आदित्यनाथ जी महाराज जी, जो उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री के रूप में हम लोगों के बीच में आज यहाँ विराजमान हैं।
जब यहां का नौजवान तोप पर सवार होकर के पाकिस्तान के बॉर्डर पर जाएगा और तोप गरजेगी, पाकिस्तान के क्या हाल होंगे। 2017 के पहले इस पूरे बुंदेलखंड को इन्होंने चरागाह बना दिया था। यहां की खनन में किस तरीके से माफिया हावी हो गए थे, कैसे इन लोगों ने पूरे बुंदेलखंड को तबाह कर दिया था। विकास तो नहीं कराया। आज तो हम बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे भी दे रहे हैं, अगले कुछ महीनों में पूरा होगा। जब सरकार 10 मार्च को बनेगी, होली के बाद भव्य तरीके से धूम धड़ाके के साथ आपके बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का भी उद्घाटन होगा। कि हम गौ माता को कटने नहीं देंगे, लेकिन अन्नदाता किसानों की फसल को भी नष्ट नहीं होने देंगे।
अन्ना प्रथा की समस्या का समाधान करने की दिशा में सरकार आगे बढ़ चुकी है। कुछ गौ आश्रय स्थल खोल दिए हैं, इसकी संख्या को हम और बढ़ाने जा रहे हैं। लेकिन भाइयों बहनों, बुंदेलखंड में पहले चरण में ही यहां पर गोवंश की नस्ल सुधार की दिशा में यहां की गौ माता 100 ग्राम 200 ग्राम नहीं, 5 किलो और 10 किलो दूध देंगे और 90% गायें केवल बछिया पैदा करेंगे आने वाले समय में। वह कार्यक्रम हमारा प्रारंभ हो चुका है। और दूसरा, हर गौशाला को ऊर्जा बनाने के लिए आप एलपीजी के लिए आपको आने वाले समय में टैंकर से नहीं, गौशाला में ही आपका एलपीजी का सिलेंडर जाएगा, वहीं पे रसोई गैस भरेगी और वही सिलेंडर आप घर में लेके जाइए, आराम से अपने घर का भोजन बनाइए। सपा के लोग परेशान हैं, वहां चाचा भतीजा इस बात के लिए परेशान है कि अगर एक कमाई उनकी बंद हो गई तो फिर कहां जाएंगे लोग, क्योंकि आज जो पैसे हम लोग एक्सप्रेस हाईवे में, डिफेंस कॉरिडोर में, हर घर नल योजना में, अर्जुन सहायक परियोजना में, केन बेतवा लिंक जोड़ो, नदी जोड़ो कि मैं जो पैसा खर्च कर रहे हैं, गरीब के लिए मकान बनाने में खर्च कर रहे हैं, किसान के उत्थान के लिए कर रहे हैं, कन्या सुमंगला में खर्च कर रहे हैं। भाइयों बहनों, ये पैसा पहले भी था, लेकिन पहले यही पैसा इनका इत्र वाला मित्र लेके चला जाता था, और उस इत्र वाले मित्र के लिए ही हम लोगों ने बुलडोजर भी निकाला है, एक नया बुलडोजर। अब वो सड़क भी नहीं बनाता, बल्कि माफियाओं की छाती में भी बहुत अच्छे ढंग से तरीके से चलता है। सपा की सरकार में, बसपा की सरकार में, कांग्रेस की सरकार में, सपा की सरकार में सपा के गुर्गे सब राशन खा जाते थे। बसपा की सरकार में बहन जी का हाथी का पेट ही इतना बड़ा है कि पूरे प्रदेश का राशन ही उसमें समा जाएगा। और कांग्रेस को तो बोलना ही क्या है, जब देश में संकट आता है भाई बहन भारत छोड़ करके चले जाते हैं। 2017 के पहले 1947 से के बाद 70 वर्षों तक जिन्होंने एक एक बूंद पानी के लिए बुंदेलखंड वासियों को, महोबा वासियों को तरसाया था, आज अपनी वोट की चोट से उनको इतना तरसाई है कि उनकी आने वाली कई पीढ़ियां राजनीति में आने का नाम ही न ले।
खनन के साथ साथ उन्होंने हर जिले में उनके गुर्गों ने अवैध तमंचों की फैक्ट्री लगा दी थी, तमंचा बना दिया था। ये समाजवादी है ना, नाम समाजवादी है लेकिन काम तमंचावादी है और सोच परिवारवादी है। यानी इनका विकास क्या है कि सिपाही खानदान का विकास हो, बाकी सब भाड़ में चला जाए, यही करते थे। और जगह जगह तमंचों की फैक्ट्री लगा करके युवाओं के जीवन के साथ खिलवाड़ करते थे। लेकिन जैसे ही ये नारा दिया कोरोना हारेगा भारत जीतेगा, सपा के नेताओं के ने, कांग्रेस के नेताओं ने नारा लगाना शुरू कर दिया था और कहना शुरू कर दिया था कि वैक्सीन नहीं लेंगे, ये वैक्सीन तो भाजपा का वैक्सीन है, ये मोदी वैक्सीन है। आज भाइयों बहनों उनको जवाब दीजिए, इसी मोदी वैक्सीन ने, इसी Bjp वैक्सीन ने हमारी जान को बचाया है और जो जान को बचाएगा वही सच्चा साथी, शेष तो अवसरवादी हैं। इन अवसरवादियों के बहकावे में आने की आवश्यकता नहीं।